वंदे मातरम। एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है। क्लास इलेवेंथ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स की प्रश्नावली एक दशमलव एक, यानी जो चैप्टर चल रहा समुच्चय, उसकी प्रश्नावली एक दशमलव एक का चार क्वेश्चन हम लोग पढ़ चुके थे। आज आप पहुंचे हैं पांचवें क्वेश्चन पर। पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नलिखित समुच्चयों के सभी अवयव, अवयवों सदस्यों मतलब उसके जो एलिमेंट्स हैं को सूचीबद्ध कीजिए। मतलब रोस्टर विधि से लिखना है, रोस्टर रूप में। क्या है पहला कह रहा है, x such that x विषम प्राकृतिक संख्या, मतलब करली ब्रैकेट लगाएंगे वन थ्री फाइव आंसू वन, ऐसे बढ़ाते चले जाएंगे। विषम प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं? एक से स्टार्ट होंगी और इनफाइनाइट तक जाएंगी। लेकिन यहां कहा था विषम, विषम होनी चाहिए, तो एक तीन पांच सात आगे से बढ़ाते चले जाएंगे। ये पहला क्वेश्चन था। दूसरे में क्या है? X such that x एक पूर्णांक, कैसा पूर्णांक? माइनस एक बटा दो से बड़ी हो और नौ बटा दो से छोटी हो। मतलब जो लेना हमको माइनस जीरो पॉइंट फाइव से बड़ी और फोर पॉइंट फाइव से छोटी। क्लियर है? चलिए देखते हैं कौन संख्या होगी। इसे इरेज करेंगे। चलिए करली ब्रैकेट लगाए, सॉरी करली ब्रैकेट लगाए, माइनस जीरो दशमलव पांच से बड़ी, मतलब कौन सी संख्या हो सकती है? जीरो ले लें, एक ले लें, दो ले लें, तीन और चार। कंफर्म हुआ? माइनस जीरो दशमलव पांच से बड़ी होनी चाहिए। जीरो मतलब माइनस जीरो दशमलव पांच से और चार दशमलव पांच, के बीच में। तो माइनस जीरो दशमलव पाँच के हम दाहिने बढ़ेंगे और चार दशमलव पाँच के बाएं जाएंगे। तो ये क्या आया, जीरो आ गया, फिर एक आया, दो आया, तीन आया, फिर चार आया, यहीं पर ये खत्म। कंफर्म हुआ। चलिए फिर चलते हैं, एक सेकेंड, इसको इरेज करेंगे। अगला कह रहा है एक्स सच that x एक पूर्णांक और ऐसा पूर्णांक जिसका हम स्क्वायर करें वो चार से छोटा रहे या चार के बराबर रहे। कंफर्म है? करेंगे क्या, माइनस एक, एक सेकेंड, माइनस एक, ये माइनस दो ले, माइनस दो, फिर एक, इसके बाद जीरो, एक, दो। देखिएगा माइनस दो का जब हम स्क्वायर करते हैं तो क्या आएगा, प्लस चार। माइनस एक का स्क्वायर करेंगे प्लस एक, जीरो का स्क्वायर करेंगे जीरो, एक का स्क्वायर करेंगे एक, दो का स्क्वायर करेंगे चार। ये जितनी भी संख्याएं लिखी गई हैं ये सब चार से छोटी या चार के बराबर है। क्लियर है? ये था क्वेश्चन नंबर फाइव का तीसरा, पांचवें क्वेश्चन का तीसरा खंड ये है। ठीक, अगला कह रहा है लॉयल शब्द का एक अक्षर, करली ब्रैकेट लगाएंगे, L O Y A, L फिर ओ, पहला एल फिर ओ फिर वाई फिर ए। एल दोबारा नहीं लिखेंगे क्योंकि बताए थे कि कोई भी अक्षर दोबारा नहीं लिखा जाएगा। तो क्या बनेगा, एल ओ वाई ए। ये चौथा पार्ट था। क्लियर हो गया होगा, ना हुआ होगा कमेंट में आप लोग पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला कह रहा है कि एक्स सच that x वर्ष का एक ऐसा महीना जिसमें इकतीस दिन नहीं होते, ध्यान दीजिएगा यहां पे इकतीस दिन नहीं होते हैं, तो पहला कौन सा आएगा, जनवरी में इकतीस होता है, पहला मिलेगा फरवरी, मार्च में होता है फिर मिलेगा अप्रैल, फिर मई में होता है, फिर मिलेगा जून, जुलाई में होगा, अगस्त में होगा, फिर मिलेगा सितंबर, अक्टूबर में होता, फिर मिलेगा नवंबर, दिसंबर में फिर इकतीस का महीना। कह रहा है एक्स सच that x वर्ष का एक ऐसा महीना जिसमें इकतीस दिन नहीं होते हैं, नहीं होने वाला ये चीज ध्यान दीजिएगा, नहीं होते हैं, गलती यही होती है ज्यादातर, नहीं नहीं देखते लोग। तो फरवरी 28 या 29, अप्रैल 30 का, जून 30 का, सितंबर 30 का, नवंबर 30 का। अब इसमें देखिए जनवरी 31 की हो जाएगी, मार्च 31 का है, मई 31 का है, अक्टूबर 31 का है, फिर दिसंबर 31 का है। क्लियर है? अच्छा चलिए इसको भी इरेज करेंगे। कह रहा है एक्स सच that x अंग्रेजी वर्णमाला का एक व्यंजन जो के के पहले आता, ध्यान दीजिएगा यहां एक व्यंजन लिखना, स्वर नहीं होना चाहिए, मतलब ए ई आई छूट जाएगा, रहेगा क्या, B C D F G H J. A छूटा, बी है, सी डी ई छूट गया, एफ जी एच आई छूट गया, फिर जे, के के पहले ही लिखना है तो यही इतना आएगा। आई बात समझ में? पहला विषम प्राकृतिक संख्या था 1 3 5, आगे बढ़ाते चले जाएंगे। दूसरा माइनस जीरो दशमलव पांच से चार दशमलव पांच के बीच में संख्या लिखनी थी, ये भी हो गया। ये ऐसी संख्या लिखनी थी जिसका स्क्वायर करने पर वो 4 से छोटा आए या 4 के बराबर आए। इसमें loyal L O Y A L शब्द का एक अच्छा लिखना था, केवल एल छोड़ करके बाकी सब लिख दिया जाएगा। इसमें 31 दिन जिसमें ना होते हों वो वर्ष के महीने लिखने थे, और इसमें के के पहले वाला व्यंजन लिखना था। कंफर्म हो गया? ठीक, चलते हैं नेक्स्ट पेज पर।
आ गए अगले पेज पर, क्वेश्चन नंबर छह कह रहा बाईं ओर, बाईं ओर जो है रोस्टर रूप में लिखा गया है और दाईं ओर समुच्चय निर्माण रूप में लिखा गया। सही मिलान करना है। पहला है कि एक दो तीन छह, ये देखिए इन चारों में से किसमें मिल रहा है। एक दो तीन छह एक प्राकृतिक संख्या है और छह की भाजक है, मतलब जो पहला है वो जाएगा सी पर। एक दो तीन छह प्राकृतिक संख्या जा रही थी और छह की भाजक भी है। दूसरे पार्ट पे चलिए, दूसरे में क्या कहा, दो और तीन, दो तीन क्या है, अभाज्य संख्या है और छह की भाजक है, मतलब दूसरा वाला कहां गया, ए पर। कंफर्म है ना, दो तीन छह की भाजक है और अभाज्य संख्या है। तीसरे में आइए, M A T H E I C S, अगर देखा जाए तो मैथमेटिक्स शब्द का एक अक्षर है जो इसमें रिपीट हुआ था, उसको छोड़ दिया गया, मतलब तीसरा गया डी पर, तीसरा मैथमेटिक्स वाला डी पे आ गया। अब एक तीन पांच सात नौ ये है क्या, विषम प्राकृतिक संख्याएं हैं, लेकिन कौन सी हैं, दस से छोटी। एक तीन पांच सात नौ ये विषम प्राकृतिक संख्या है और दस से छोटी है, मतलब पहला वाला गया सी पर, दूसरा वाला गया ए पर, तीसरा गया डी पर और चौथा गया बी पर। कंफर्म हुआ? ठीक। तो इस प्रकार से आज का सेशन रहा। दो क्वेश्चन थे। आज हम कक्षा ग्यारह की जो समुच्चय वाला पार्ट है उसकी एक्सरसाइज 1.1 समाप्त कर दिए। छह क्वेश्चन ही उसमें था। दो पार्ट में वीडियो तैयार हुआ है। देखिए इसमें कहाँ किसमें समस्या होगी, जो भी समस्या आप लोगों को होगी कमेंट करके पूछिएगा। फिर मिलेगा अगले वीडियो में।